हमारे जो भी साथी बंधु इस क्लास में जुड़ चुके हैं, एक बार आप सभी का फिर से अभिनंदन, स्वागत करते हैं। तो आज है एक जनवरी 2023 और आज की क्लास कहीं पर स्टार्ट करते हैं अपन। पहला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 67। पहला सवाल है क्वेश्चन नंबर 67 यहाँ पर है कि बिंदु दो कॉमा पाँच से y square equal to eight x पर खींची गई स्पर्शियों की स्पर्शी जीवा की लंबाई क्या होगी। देखिए यहाँ पर दो कॉमा पाँच से आपको जो है स्पर्शी जीवा की लंबाई खींचनी है। परवलय y square equal to eight x दिया गया है, तो आपको बतानी है कि स्पर्शी जीवा की लंबाई क्या होगी। आप में से यदि किसी को इसकी शॉर्ट ट्रिक आती है तो प्लीज़ बताइए, शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से प्रश्न सरल हो जाते हैं। चलिए पहले एक मिनट लीजिए आप लोग, फिर इसके बाद मैं क्वेश्चन में अपना हाथ लगाऊंगा। आप लोग पहले एक मिनट के लिए ट्राई कीजिए। ओके, तो क्या करना है हमें, परवलय y square equal to eight x पर हमें स्पर्श रेखा खींचनी है। तो परवलय y square equal to eight x पर स्पर्श रेखा के समीकरण के लिए y की जगह y बाई वन पुट कर दिया, y square की जगह eight into x plus x one upon two, तो y इंटू वाई वन की जगह देखिए बिंदु दिया दो कॉमा पाँच, तो वाई वन की जगह पे पाँच और eight into x plus x one की जगह पे टू है, अपॉन टू आ जाएगा, क्योंकि नियम होता है x plus x one upon two. तो ये समीकरण क्या बन गया हमारे पास, five y equal to four x plus four two जा एट। तो अगर आपसे कोई कहता कि इसका परवलय पर खींची गई स्पर्श रेखा का समीकरण बताओ, तो भाई साहब ये बता देते। तो इसको नंबर वन देके रोक दो यहीं पर। अब क्या कह रहा है, अब देखिए क्या है कि ये जो समीकरण है ये परवलय की स्पर्श रेखा पर है, स्पर्श परवलय की स्पर्श रेखा है ये। तो यहाँ पर परवलय का y और स्पर्श रेखा का y दोनों सेम होंगे। तो यहाँ से y की वैल्यू निकालिए, तो y की वैल्यू हो गई four x plus eight upon five. अब क्या कंडीशन है, देखिए आपको या तो स्पर्श बिंदु के निर्देशांक पता हो, दो चीज़ें हैं, या तो आपको स्पर्श बिंदु के निर्देशांक पता हो या तो आप स्पर्श बिंदु के निर्देशांक निकाल लीजिए। राइट now मेरी कंडीशन ये है कि मुझे स्पर्श बिंदु के निर्देशांक पता नहीं है, मगर शायद ए एम स्क्वायर और टू एम कुछ करके होते हैं y square equal to four x पर। कुछ लोग याद भी कर लेते हैं बट मुझे याद नहीं है, अभी याद नहीं है सिचुएशन में। तो आइए अपन स्पर्श बिंदु के निर्देशांक निकालते हैं। तो आइए देखते हैं स्पर्श बिंदु के निर्देशांक कैसे निकालेंगे। हमारे पास समीकरण है y square equal to eight x, तो y की वैल्यू है four x plus eight upon five का whole square equal to eight x. ये देखिए y की जगह वैल्यू रख दिया four x plus eight upon five. अब इसको यदि आप स्क्वायर कर दीजिए तो यहाँ हो जाएगा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर प्लस, देख रुक जाइए, पहले एक काम करिए, यहाँ से फोर कॉमन लेके कैंसिल कर दीजिए तो बढ़िया रहेगा। तो यदि आप यहाँ से फोर कॉमन लेके कैंसिल करते हैं तो अंदर से फोर कॉमन लेंगे तो ये सिक्सटीन बाहर आएगा, ठीक है।
तो यहाँ से इसको कैसे कॉमन लिख कैंसिल किया जाए। अगर यहाँ से टू कॉमन ले लें तो टू का स्क्वायर जो है तो फोर बाहर आएगा। तो मैंने टू कॉमन ले लिया तो अंदर कितना बच गया, two x plus four upon कितना, फाइव का होल स्क्वायर, और यहाँ पर ये है एट एक्स, तो चार से कट गया दो बार। चलिए अब कुछ राहत मिल जाएगी। अब इसको खोल दीजिए तो फोर एक्स स्क्वायर प्लस दो चौके आठ और दो सोलह, एक्स प्लस चार का स्क्वायर सोलह और बटे पच्चीस इक्वल टू कितना हो गया, दो एक्स। देखिएगा कोई गलती हो तो तुरंत रोक दीजिएगा। Four x square plus sixteen x plus sixteen equal to मित्रों कितना हो गया, पचास एक्स, ठीक है ना। तो अब यहाँ से यदि फिर से दो दो कैंसिल कर लिया जाए या ना भी किया जाए तो चलो बाद में कर लेंगे। फोर एक्स स्क्वायर और सोलह माइनस पचास, पचास में से सोलह गए चौंतीस, तो माइनस का चौंतीस एक्स और प्लस का सिक्सटीन इक्वल टू जीरो। अब यहाँ से आप दो कॉमन ले लें तो दो कॉमन लेके जीरो कर देंगे तो दो एक्स स्क्वायर और माइनस का सत्रह एक्स और कितना हो जाएगा आठ इक्वल टू कितना जीरो। चलिए ऐसे दो नंबर तो नौ आठ सत्रह और आठ ढूंढिए, मल्टीप्लाई करने पर सोलह और सत्रह, तो भाई माइनस सत्रह माइनस सोलह और माइनस एक हो जाएगा। तो दो एक्स स्क्वायर माइनस का सोलह एक्स और माइनस का एक एक्स और प्लस का एट इक्वल टू ज़ीरो, तो x common two x common तो एक्स माइनस एट और माइनस वन कॉमन तो x minus eight equal to zero. Mean solve करने पर x equal to eight and two x minus one equal to zero, तो x equal to one by two. दो पॉइंट हमारे पास आ चुके हैं, कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट वाई निकाल लो, तो वाई कितना है four x plus eight by five, तो four x plus eight by five, तो देखिए y is equal to चार गुणे आठ बत्तीस, बत्तीस आठ चालीस और चालीस में पाँच का भाग दिया तो आठ, तो x इक्वल टू आठ पर y इक्वल टू आठ, एक पॉइंट बन गया एट कॉमा एट। ये क्या जनरेट करके देगा हमको एक पॉइंट, ये पॉइंट जनरेट करके देगा एट कॉमा एट। और दूसरा पॉइंट हमारे पास क्या जनरेट करके देगा, x equal to one by two, तो x की जगह वन बाई टू डालिए तो फोर से two cancel, two plus eight ten और टेन में पाँच गए दो, तो मतलब दूसरा पॉइंट जनरेट हो गया y इक्वल टू टू, तो one by two comma two. एक सेकेंड, कोई जुड़ना चाह रहे हैं उनको जोड़ दें अपन, फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए जी, तो ये हो गए हमारे पास पे दोनों तरीके, हमने दोनों पॉइंट निकाल लिए हैं। अब देखिए हमारे पास कंडीशन क्या, हमें स्पर्शी की लंबाई चाहिए है, तो पॉइंट है हमारे पास एट कॉमा एक और one by two comma two, ठीक है ना। तो जो हमारा मेन बिंदु है वो क्या है हमारा वन, मतलब हमारे पास दो पॉइंट आए हैं, एक आया है one by two comma two और एक पॉइंट आया है हमारा एट कॉमा एट। और किस बिंदु से हमें स्पर्शी निकालनी है, हमें हमें जिस बिंदु से स्पर्शी निकालनी है वो है टू कॉमा फाइव।
ओके, तो चलिए दोनों स्पर्शी निकाल लेते हैं। अब याद रखिएगा ये वृत्त नहीं है कि दोनों स्पर्शी बराबर आ जाएं, क्योंकि वृत्त पे खींची गई स्पर्श रेखाएं बराबर होती है, वृत्त की कंडीशन होती है, मगर इसकी ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। अब यहाँ पे हमको ऑप्शन को भी ध्यान में रखना पड़ेगा। देखिए जो ऑप्शन है one upon two root thirty one root forty one root forty one. चलिए तो भाई सॉल्व कर लेते हैं। पहले सरल सा ये दिख रहा है तो इसको सॉल्व करते हैं। तो आठ माइनस दो का स्क्वायर, आठ में से दो गए छः का स्क्वायर छत्तीस, और आठ माइनस पाँच का स्क्वायर, आठ में से पाँच गए तीन, तीन का स्क्वायर नौ, तो अंडर रूट नौ छः पंद्रह की पाँच हासिल लेके और कितना हो गया पैंतालीस, रूट पैंतालीस। तो रूट पैंतालीस नाम का कोई ऑप्शन तो अपन को दिख नहीं रहा है, मतलब ये अपन को ये वाली चीज़ तो छोड़ दो। अब अपने पास दूसरा ऑप्शन इससे मिल सकता है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो क्या हो जाएगा, दो माइनस एक बटे दो, दो two minus one by two, तो टू में से वन बाई टू गए, टू टू ज़ा four minus one, three by two हो जाएगा। थ्री बाई टू का स्क्वायर कितना हो गया नाइन <clears throat> अपॉन फोर, और प्लस, ठीक है ना, फाइव माइनस टू यानी थ्री का स्क्वायर कितना हुआ नाइन, तो भाई साहब इधर हो गया नाइन और चार नौ छत्तीस बटे चार, तो नौ छः पंद्रह, आंसर कितना हो गया forty five upon four, root पैंतालीस बटे चार। अब देखिए जी ऑप्शन में तो कोई भी नहीं है, तो फिर क्या किया जाए, रूट पैंतालीस बटे चार तो है ही नहीं ऑप्शन में। हम्म, क्या किया जाए बताइए, कहीं पर मिस्टेक हो रही है क्या? इसका आंसर आ रहा है three by two root forty one. Sir देखिए जरा कहीं पर मिस्टेक हो रही है क्या? पॉइंट तो अपन ने सही निकाले हैं। और बिंदु है क्या दो कॉमा पाँच, बिंदु दो कॉमा पाँच से यदि दूरी निकाली जाए एक बटे दो कॉमा दो की खींची गई स्पर्श रेखाओं की स्पर्श जीवा की लंबाई, ओ स्पर्शी जीवा की लंबाई बोली है भाई साहब, स्पर्शी जीवा की लंबाई बोली है, खींची गई स्पर्श रेखाओं की स्पर्शी जीवा की लंबाई, मतलब ये दो पॉइंट अपन को मिलेंगे, उनके बीच की दूरी स्पर्श जीवा बनेगी। मतलब समझिए निकालना क्या है, ये एक पॉइंट मिलेगा और नीचे एक पॉइंट मिलेगा तो ये बनेगी स्पर्शी जीवा। तो हमको जो हम निकाल रहे हैं, हम बिंदु की स्पर्श रेखा की दूरी निकाल रहे हैं, हमको जीवा निकालनी है। तो एक पॉइंट मिला है आठ कॉमा आठ और एक पॉइंट मिला है one by two comma two, तो आठ कॉमा आठ और one by two comma two के बीच की दूरी हमको निकालनी है। ओके, तो किसकी दूरी निकालनी है, आठ कॉमा आठ और one by two comma two के बीच की दूरी। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए eight minus one by two का square plus eight minus two यानी कि सिक्स का स्क्वायर। चलिए भाई साहब, तो आठ दो सोलह, सोलह में से एक गए, सोलह में से एक गए कितना हो गया पंद्रह, तो आठ दो सोलह में से एक गए पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस बटे कितना चार, और छः का स्क्वायर कितना हो गया छत्तीस, तो आंसर हो गया अंडर रूट दो सौ पच्चीस प्लस छत्तीस गुणे चार एक सौ चौवालीस, दो सौ पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बटे कितना चार। चलिए जी सॉल्व करते हैं। तो दो सौ पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस, पाँच और चार नौ, चार और दो छः, और दो और एक कितना हो गया, तीन सौ उनहत्तर बटे चार। ये देखिए तीन सौ उनहत्तर बटे चार आ रहा है। तो एक तो चीज़ यहाँ से है कि दो तो बाहर आ जाएगा और ऊपर बच गया रूट तीन सौ उनहत्तर, और तीन सौ उनहत्तर जो है ये देखिए क्योंकि ऑप्शन में थ्री बाहर आ रहा है, मतलब नौ से कैंसिल हो रहा क्या, नौ से कैंसिल हो रहा है बिल्कुल।
नाइन से कट जाएगा।
तो भाई साहब यहाँ पे नौ गुणे नौ चौके छत्तीस और नौ फोर्टी वन आ गया, तो आंसर बिल्कुल आ गया three root forty one upon two. तो मित्रों कल अपन क्या कर रहे थे गलती, कल अपन गलती कर रहे थे कि अपन स्पर्श रेखा की लंबाई निकाल रहे थे, बट आज क्वेश्चन पे नज़र पड़ गई कि भैया ये स्पर्श जीवा पूछ रहा है, स्पर्श रेखा की लंबाई नहीं पूछ रहा, तो करेक्ट आंसर आ चुका है स्पर्श जीवा की लंबाई root three three by two root forty one. चलिए जी मित्रों सही है, समझ में आ गया सभी को, क्लियर है मित्रों, आगे बढ़ते हैं ना। चलिए okay, question number sixty one हो चुका है, डन। ओके इसको वन कर दिया मैंने। चलिए अगला सवाल उठाते हैं। अगला सवाल है, अगला सवाल है हल कीजिए d by d x equal to y square upon इतना। ओके मैं यदि किसी को इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक पता हो तो प्लीज़ बताइए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन में यदि अगर कोई स्पर्शी की लंबाई, स्पर्श जीवा की लंबाई की कोई शॉर्ट ट्रिक पता हो तो ज़रूर बताइए कि कैसे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो क्वेश्चन बहुत बड़ा हो रहा है, मतलब मान के चलिए पाँच से सात मिनट ये क्वेश्चन ले लेगा, तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा अगर इसको एग्जाम में देखा जाए तो, ठीक है ना। तो एक तो ये शॉर्ट ट्रिक हो सकती है कि भाई स्पर्श बिंदु के निर्देशांक आप बता दूं मैं आपको, तो स्पर्श बिंदु के निर्देशांक तो चलिए वो दिखा सकते हैं आपको, बता सकते हैं, मगर उसको याद ही रखना पड़ेगा आपको स्पर्श बिंदु के निर्देशांक। उसके अलावा कोई शॉर्ट ट्रिक हो तो मैं चाहूँगा यहाँ जिसको भी आती है ज़रूर बताए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखते हैं फिलहाल। तो भैया d by d x equal to, भाई साफ साफ दिख रहा होमोजीनियस है, और d by d x is equal to है वाई स्क्वायर और यहाँ पर है x y minus x square. तो क्या करते हैं, वाई की जगह पे we x put करते हैं, तो यहाँ पे कितना आता है, यहाँ पर आता है v plus x d v by d x is equal to, यहाँ पे हो जाएगा वी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x square v minus x square. ऊपर से आप एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, वन we square बच जाएगा, और यहाँ पर कितना बच जाएगा, यहाँ पर बच जाएगा एक्स स्क्वायर कॉमन लेने के बाद v minus one, और ये है v plus x d v by d x. चलिए साहब, तो x d v by d x की वैल्यू इज इक्वल टू कितनी हो जाएगी, v upon v minus one, क्योंकि ये कैंसिल हो चुका था और v इधर पे चला जाएगा, तो x d v by d x is equal to v minus का we square और प्लस कितना हो जाएगा, प्लस we हो जाएगा अपॉन में v minus one, ठीक है ना।
चलिए ये हो गया। कोई ऐड होना चाह रहे हैं, जोड़ दूं पहले, फिर देखते हैं आगे क्वेश्चन को। कोई नहीं। देखिए तो v एक बार चेक कर लूँ मैं इसको, तो यहाँ पे एक टोटल v square बचा था। ओके, तो यहाँ पे क्या था, v square बचा था, v square upon कर लूँ पहले मैं इसको, तो v square upon v minus one, तो v square और माइनस का v square और प्लस का v हो जाएगा, बिल्कुल सही है। तो v square से v square cancel हो गया। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे dx ऊपर जाएगा और x नीचे जाएगा, और यहाँ पे v minus one upon v जो है ऐसे आ जाएगा, ठीक है ना, और dv इधर पे लग जाएगा। यदि मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लूँ तो ये है one minus one upon v d v equal to one upon x d x. Okay, integrate का निशान लगाइए, प्लस सी लगाइए, ये कितना हो जाएगा v minus log v is equal to log of x plus c. ठीक है जी, तो जनरल सोल्यूशन मांग रहा है इसमें, हम्म, जनरल सोल्यूशन इसमें मांग रहा है, तो एक तरफ v तो बच रहा है, तो यदि मैं पूरे को यदि मैं लॉग की फॉर्म में ले लूँ तो v is equal to log x plus log v, okay, log x plus log v, एक मिनट सर, कहीं पर minus sign, v minus one और v minus one ऊपर और v नीचे, v से v cancel, one आ जाएगा, वन का v और माइनस लॉग v, कहीं गलती तो नहीं हो रही भाई साहब। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। सर कहीं मिस्टेक तो नहीं हो रही है? Y up, y upon x equal to log x plus log y by x plus इसको ले सकता हूँ मैं log c, तो y upon x equal to log of a plus b plus c equal to a into b into c, x से x cancel, तो y upon x equal to log of c y. Okay, अब ऑप्शन देखिए log of c y, तो e की फॉर्म में आंसर जा रहा है, तो c y is equal to हो गया c y is equal to e की power y upon x, c y is equal to y is equal to, y is equal to c y is equal to e की पावर y upon x. तो यदि यहाँ से, हम्म, C y equal to e की पावर वाई अपॉन एक्स और ऑप्शन किसमें है?
Option C.
Option number sir sir C C y is equal to e की पावर वाई अपॉन एक्स नहीं sir y is equal to हाँ ठीक है, ठीक ठीक है सर, वो अपॉन में चला जाएगा, वो भी कांस्टेंट ही है।
कोई दिक्कत नहीं सी पहुँच जाएगा।
तो y is equal to one upon c and e की पावर वाई अपॉन एक्स तो ये भी एक प्रकार से कांस्टेंट ही है। तो y is equal to c e की पावर वाई अपॉन एक्स यही है सर, कोई दिक्कत तो नहीं है अब?
सर।
हम्म तो आंसर नंबर सी सही है इसका। चेक कर लूँ सर एक बार आंसर शीट में देख लूँ मैं, आंसर कौन सा सही है इसका। C y is equal to c की पावर वाई बाई एक्स। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है जनरली, बट अब इसमें यहाँ पर रुकने के बाद आपका मन क्या करेगा कि आंसर मैच कर लें, तो थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा क्योंकि आंसर कई फॉर्म में हो सकता है, कहीं लॉग की फॉर्म में दे देगा, कहीं एंटी लॉग की फॉर्म में दे देगा, तो देखिएगा किस तरीके से। जैसे यहाँ पर हम सी की फॉर्म में इस आंसर को ले आए थे, ओके। तो अब एक तरीका ये था कि पहले हम सी वाई को अलग करें, ये सब करें, वो सब करें, बट ठीक है अपन ने डायरेक्टली वाई को अलग कर लिया, सी वाई को अलग कर लिया, ई की पावर वाई अपॉन एक्स है, तो वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, ई की पावर वाई अपॉन एक्स, और भैया ये भी तो एक कांस्टेंट आएगा, नया कांस्टेंट, तो इसको मैंने लिख दिया सी ई की पावर वाई अपॉन एक्स, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए जी आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये भी हो चुका है, सिक्सटी एट डन है। Question number sixty nine, question number sixty nine पे आ चुके हैं हम। कह रहा है भाई फंक्शन कि ये जो आपके पास में है फलन x इक्वल टू इतना, y इक्वल टू इतना, x से लेके y में परिभाषित है, y equal to x square द्वारा परिभाषित फलन। अब भाई मजे की बात यह है कि आपके पास जो डोमेन दी गई है वो बाउंडेड लिमिटेड आपको डोमेन दी गई है, मतलब ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है इस क्वेश्चन में। ओके, इस क्वेश्चन में हमको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लिमिटेड इसमें हमारे पास चीज़ें उपलब्ध हैं। आइए देखते हैं इसको कैसे हम हल करते हैं। तो यहाँ पे अपने पास पहला सेट जो x है वो है ज़ीरो वन टू और थ्री, और जो दूसरा सेट हमारे पास में है वो है माइनस वन ज़ीरो वन और फोर और नाइन, बस इतना ही सेट है। और एफ एक्स से लेके वाई में परिभाषित फलन है जिसमें कह रहा है कि y इक्वल टू एक्स का स्क्वायर, जो y है वो x का स्क्वायर है, तो जीरो से कौन कनेक्ट होगा, जीरो। ओके, और देखिए अब माइनस वन तो हो नहीं सकता है, तो भाई साहब एक चीज़ हो गई कि वो तो हो नहीं सकता, क्या बोलते हैं इसको, ऑन टू। ऑन टू मतलब आच्छादक, तो आच्छादक ये कट गया, ये भी कट गया, और जो आच्छादक नहीं, जो आच्छादक नहीं होता वो क्या होता है, अंतरक्षेपी होता है।
वन वन इंटू आ जाएगा सर।
तो एक बात तो है कि ये अंतरक्षेपी फलन है। अब अंतरक्षेपी फलन के साथ साथ देख लीजिए एक एक ही है कि नहीं है, तो वन का स्क्वायर वन होता है, दो का स्क्वायर चार होता है, तीन का स्क्वायर नौ होता है, बिल्कुल सही। तो ये क्या है, एक एक ही अंतरक्षेपी, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं वन वन इंटू फंक्शन। तो ये क्या है, वन वन इंटू।
चलिए सर, क्वेश्चन नंबर 69 के बाद क्वेश्चन नंबर 70 की तरफ चलते हैं। पिछला फंक्शन जो था एक एक ही अंतरक्षेपी फलन था, जिसको सही आंसर आया हम लोग का मिलान हो चुका है। आइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्रमांक 70 करेंगे हम लोग भाई साहब। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्रमांक 70। ये जी क्वेश्चन क्रमांक 70, यदि x वास्तविक हो तो मान किस अंतराल में होंगे। ओ भाई साहब देखिए, कह रहा कि अगर x वास्तविक हो तो आपको बताना है कि इसके मान, इस पूरे फलन के मान जो हैं वो किस अंतराल में होंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप मान लीजिए इस फलन को y मान लीजिए, ये आप फलन जो है ये y मान लीजिए, मतलब आपको y की वैल्यू पे खेलना है। और कंडीशन क्या दे रखी है, x वास्तविक है। चलो भाई इसको मुर्गा बनाते हैं, मतलब अभी ये फंक्शन y की फॉर्म में, अब इस अपन को क्या लिखेंगे, x in the function of y की फॉर्म में लिखेंगे। तो x plus two upon two x square plus three x plus six. देखिए क्या है कुल मिला के आपसे ये रेंज पूछ रहा है, y का अंतराल पूछ रहा है, मतलब आपसे रेंज पूछ रहा है। तो रेंज के लिए क्या करना पड़ता है, सीधे सीधे इसको मल्टीप्लाई कर दो। तो ये हो गया two x square y plus three x y और प्लस कितना हो गया six y equal to x plus two. अब इसको क्या करो, आप इसको जो है ना, आप इसको a x square plus b x plus c की फॉर्म का आप समीकरण बनाओ, ठीक है ना। आप इसको एक्स स्क्वायर में समीकरण बनाइए। तो देखिए यहाँ पर आपके पास में है टू वाई और ये क्या है एक्स स्क्वायर, और यदि plus three y minus one, ये वाला एक्स उधर चला गया, और plus six y minus two equal to zero. अब ये आपके पास क्या बन चुका है, ये एक्स वेरिएबल में वर्ग समीकरण बन चुका है। और आपके पास दिखा है कि एक्स वास्तविक है। तो भैया एक्स वास्तविक कब होता है, एक्स वास्तविक होता है जब डी का मान ग्रेटर या इक्वल देन जीरो होता है। तो डी का मान ग्रेटर या इक्वल टू जीरो है, तो विविध कर यानी कि discriminant b square minus four a c greater than or equal to zero, three y minus one का whole square minus four into two y into six y minus two is greater than or equal to zero. कोई जुड़ना चाहता है जोड़ने, फिर आगे करते हैं। इसका परमानेंट सोल्यूशन अभी निकाल देते हैं। ये जुड़ने को अपन क्या करते हैं, एक और विंडो में ओपन कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हर कोई जुड़ जाएगा। एक सेकंड दीजिए मुझे। यस, तो थ्री वाई माइनस वन का होल स्क्वायर हम इसको सॉल्व करते हैं मित्रों। तो थ्री वाई माइनस वन का होल स्क्वायर जो है इसको सॉल्व करते हैं, किस तरीके से सॉल्व होगा देखिए, नाइन वाई स्क्वायर और माइनस का हो गया कितना, माइनस का सिक्स वाई प्लस वन, और ये हो जाएगा चार गुणे दो एट एट वाई, और एट वाई का मल्टीप्लाई अपन करते हैं इसके साथ आठ छः अड़तालीस, तो minus forty eight y square और चार दो आठ माइनस का, और ये माइनस माइनस प्लस आठ दो ने सोलह, चार दो आठ, आठ दो ने सोलह, और ये y greater than or equal to zero. तो देखिए यहाँ पे क्या जाएगा, यहाँ पे है minus forty eight y square और साथ में प्लस नाइन वाई स्क्वायर, तो सर फोर्टी एट और नाइन, नौ दो अठारह, ओके, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में, इसको सॉल्व करेंगे, अट्ठारह में से नौ जाएंगे तो कितना बच जाएगा सर?
थर्टी नाइन
ये थर्टी नाइन वाई स्क्वायर हो जाएगा, वो भी माइनस का, और माइनस का छः वाई और प्लस का सोलह वाई, तो भैया बच गया प्लस का दस वाई और प्लस का वन ग्रेटर देन और equal to zero, minus sign का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा thirty nine y square minus ten y और माइनस का वन इज़ लेस देन और इक्वल टू ज़ीरो। एक सेकेंड, वन में कोई प्रॉब्लम हो रही है, plus one minus thirty nine y square.
सही आएगा सर तेरह तीन उनतालीस।
Sir सही है, कोई गलती तो नहीं हुई, ऊपर देख लीजिए थे D square minus
सही है सही है सर। ठीक है सर।
three y square.
ये इसका आंसर
हाँ सर ठीक है सर, कोई दिक्कत तो नहीं है, गलत तो नहीं है ना?
नहीं ठीक है sir.
Okay, thirty nine y square minus thirty nine y square plus ten y plus one.
तेरह तीन उनतालीस।
Okay sir, तेरह तीन उनतालीस तो बिल्कुल मिल गया अपन को। थर्टी नाइन वाई स्क्वायर और माइनस का तेरह वाई प्लस का थ्री वाई और माइनस का one, okay, greater than lesser than और इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पे कितना ले लिया अपन ने कॉमन, तेरह वाई कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री वाई माइनस का वन और यहाँ पे प्लस वन कॉमन ले लेंगे तो थ्री वाई माइनस का वन is less than और इक्वल टू ज़ीरो। तो थ्री वाई माइनस का वन और तेरह वाई प्लस का one is less than और इक्वल टू ज़ीरो। आंसर दिखना शुरू हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, थ्री वाई माइनस वन, तेरह y plus one, three y minus one और तेरह y plus one is less than और इक्वल टू ज़ीरो। वे भी स्क्वायर मेथड बनाइए, देखिए यहाँ पे तो एक रूट आपके पास मिलेगा कितना, वन बाई थ्री और दूसरा मिलेगा माइनस वन बाई थर्टीन। तो माइनस वन बाई थर्टीन आपको पीछे मिलेगा और वन बाई थ्री आपको कहाँ मिलेगा, आगे मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे thirteen y plus one less than और equal to zero, three y minus one less than और equal to zero. One by three से बड़ी वैल्यू टू ले लेता हूँ मैं, तो टू पर चेक करिए नेचर, थ्री टू जा सिक्स माइनस वन, ये भी पॉजिटिव हो गया और ये तो पॉजिटिव है ही है, मतलब इस तरफ पॉजिटिव आ रहा है, इस तरफ निगेटिव आ रहा है, इस तरफ पॉजिटिव आ रहा है, मतलब y का मान लेस देन और इक्वल टू ज़ीरो यहाँ से यहाँ तक मिलेगा। तो अपने पास जो y का मान आ रहा है x के रियल वैल्यू के लिए y का मान आएगा, मान आएगा एक बाई थर्टीन से लेकर के एक by three, one by three. तो इसका जो आंसर बनेगा, देखिए जी ऑप्शन में कौन सा बनेगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, लिख लीजिए correct answer is B, minus one by thirteen to one by three. ठीक है सर, कोई दिक्कत तो नहीं है सभी को, क्लियर एकदम? अरे यस बोला करिए भाई लोगों, आप लोग कुछ देखो जुड़े तो हो तो बोला करो ना यस जी, आप लोग बोलते हैं तो थोड़ा सा एनर्जी तो फील होती है।
Yes sir हाथ उठ गया।
Okay thank you sir, thank you so much sir. Yes yes, वो हाथ दिखता नहीं है ना सर सामने विंडो पे, यस बोल दिया कर थोड़ा सा।
<laughs>
क्या है सर, आप लोग का मोटिवेशन बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट होता है, है ना, इसलिए चाहूँगा मैं कि मोटिवेशन मिले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 71 की तरफ। लो भाई साहब, क्वेश्चन नंबर 71 क्या कह रहा है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 आ चुका है आपकी स्क्रीन के सामने, शुरू करते हैं। यदि समीकरण x square minus b x c के दो मूल क्रमागत पूर्णांक हो तो b square minus four c का मान क्या होगा। लो भाई, बिल्कुल नया क्वेश्चन है। कह रहा है यदि x square minus b x plus c के दो मूल क्रमागत पूर्णांक हैं तो एक मूल अपन ने मान लिया अल्फा और एक मूल मान लिया अल्फा प्लस वन, दो मूल इसके क्रमागत पूर्णांक हैं तो एक मूल अपन ने मान लिया है अल्फा और एक मूल मान लिया अपन ने अल्फा प्लस वन। या अल्फा को आप एन मान लें तो अल्फा प्लस वन जो होगा वो कितना आएगा, एन प्लस वन। दो क्रमागत पूर्णांक आ गए हैं। समीकरण क्या दिया आपके पास, x square minus b x plus c equal to zero. तो सबसे पहले मूलों का योग, मूलों का योग जो होता है तो हमारे पास b square minus four c का मान चाहिए, कुल मिला के मतलब हमको बी और सी निकाल लेना है। तो मूलों का योग जो होता है एन और एन प्लस वन या अल्फा और अल्फा प्लस वन लिख के कह दो, इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस का बी अपॉन ए यानी वन है, तो two n plus one equal to minus का बी। और मूलों का गुणनफल alpha into beta that is equal to n into n plus one equal to कितना हो गया जी, सी। ठीक है, तो सी आ चुका है, मतलब कि n square plus n equal to हो चुका है सी। अब हमसे कह रहा है b square minus four c का मान कितना होगा, आइए खेल देते हैं इसी पे। तो b square minus four c, तो बी स्क्वायर मतलब माइनस है तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, टू एन प्लस वन का whole square minus four into c, c का मतलब कितना है n square plus n. Okay, n square plus n है भाई साहब। चलिए इसको सॉल्व करता हूं तो ये कितना हो गया, four n square plus one और प्लस फोर एन और माइनस का फोर एन स्क्वायर और माइनस का फोर एन लो हो गया सॉल्व। इसका आंसर कितना आया है, वो एक मिनट जी, एक मिनट, वन आंसर आ रहा है इसका। ओके, है ऑप्शन में क्या, वन, बिल्कुल सही है। यहाँ पे डी रखा था, डी लिखा था, कंफ्यूज हो गया देख के, तो डी गलत लगाया जिसने भी लगाया है। करेक्ट आंसर इसका कितना है, वन, सही एकदम सर, क्लियर एकदम। तो इसको इस तरीके से दो क्रमागत पूर्णांक आप अल्फा और अल्फा प्लस वन लेके भी कर सकते हैं, एन एन प्लस वन लेके कर सकते हैं।
एक तरीका और भी है।
जी बताइए सर, बिल्कुल स्वागत है।
सर एक फॉर्मूला होता है कि अ, दो रूट्स मानते हैं अल्फा एंड बीटा।
हाँ बिल्कुल बनते हैं।
तो अ, तो इसका मतलब अल्फा माइनस बीटा निकालते हैं तो b under root b square minus four c upon a होता है इसका फॉर्मूला डायरेक्टली।
ए, ए, एक मिनट एक मिनट एक minute sir, B B square minus four A C, हाँ
मैं बोलता हूँ जैसे कि दो एक दो मूल्स होते हैं अल्फा एंड बीटा राइट
होते, हाँ जी
और इसका मैं डिफरेंस निकालूँगा अल्फा माइनस बीटा
जी।
तो इसका होता है formula under root B square minus four A C upon A.
तो सर आप डिफरेंस क्यों निकाल रहे हैं सर यहाँ पे?
सर सुनिए तो सर क्वेश्चन आपका आ चुका है। सर लिखिए एक बार लिखिए।
हम्म चलिए लिखते हैं सर एक बार।
Alpha minus beta is equal
Alpha minus beta equals, alpha minus beta equal to होता है under root alpha plus beta का होल स्क्वायर माइनस, सर वो उस, उसी से आएगा ना।
under root नहीं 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 वो डायरेक्ट लिखिए डायरेक्ट डायरेक्ट
हाँ तो मैं एक बार कर देता हूँ, अल्फा माइनस प्लस बीटा का होल स्क्वायर,
आप डायरेक्ट लिखिए सर बहुत जल्दी मिलेगा आपके लिए।
वो मैं लिख देता हूँ सर इसलिए। चलिए सर ये हो गया minus B square upon A square minus four C upon A, तो under root B square minus four A C upon A square. लीजिए सर, तो आपका कहना alpha minus beta equal to B square minus four A C upon A.
Under root B square under root B square minus four A C upon नीचे ए राइट अब हमें निकालना है B square minus A C निकालना है four B square minus four four C निकालना है ना।
बिल्कुल सही सर, बिल्कुल। हाँ हमको B square minus four C चाहिए, हमारे पास B square minus four C चाहिए।
तो जब डिफरेंस निकालेंगे तो वन मिल जाएगा। sir difference सर हमारे पास दो एलिमेंट है एक alpha and alpha plus one difference करेंगे वन मिल जाएगा और ए आपको वन दे रखा है तो आपको डायरेक्टली आंसर वन मिल जाएगा।
हाँ हम्म हमारे पास दो एलिमेंट है, एक है अल्फा और अल्फा प्लस वन, और ए की वैल्यू इस क्वेश्चन में अपने पास ऑलरेडी वन है, तो मतलब ये जो आएगा, ये जो आएगा अपने पास, यदि मैं इसको लिखूं तो under root B square minus four A C, sir theory में पूरा जा रहा हूँ, equal to A multiply by alpha minus beta.
डिफरेंस वन हो जाएगा सर। वन दे रखी है तो आपको ये आंसर मिलेगा।
तो यहाँ पे ए की वैल्यू ऑलरेडी वन है, डिफरेंस भी अपने पास वन आ चुका है और ए की वैल्यू वन है, तो B square minus four C की वैल्यू वन आ जाएगी। हाँ सर ठीक है, समझ गया सर, बट आपकी प्रैक्टिस है सर इसमें, मैं समझ गया एक चीज़, आप बहुत जल्दी इसमें दिमाग लगा लिए। ठीक है सर, थैंक यू सर, बढ़िया ट्रिक है ये, वाकई में बहुत अच्छी ट्रिक है। और किसी के पास कोई और ट्रिक हो तो बताइएगा, है ना। आगे चलते हैं। Question number seventy one done. Question number seventy two <clears throat> देखिए, मैं पहले देख लें इस क्वेश्चन में, N C twelve equal to N C eight, तो भाई बारह और आठ बीस है ना, तो बीस सी नाइनटीन, तो भैया एक ही आंसर आता है, N C N minus one बराबर एन होता है, तो ट्वेंटी, इसको करने की भी जरूरत नहीं है, टाइम पास क्वेश्चन।
ट्वेंटी।
भैया बी एक्स कॉस अल्फा एक ए वाई साइन बीटा पर बिंदुओं इतने इतने से खींचे जाने वाले लंबों का गुणनफल क्या है, मतलब यहाँ पर दो लंब निकलेंगे क्योंकि दो पॉइंट है आपके पास में, और दो पॉइंट पे आपको दो परपेंडिकुलर्स हैं, उन पर खींचे गए लंबों का गुणनफल आपको निकालना है। चलिए जी सॉल्व करते हैं इसको। तो अपने पास जो लाइन है वो अपने पास लाइन है कितनी भैया, B X B cos alpha into x और plus a sine alpha into y, okay, equals to a b, ये अपने पास में इक्वल्स टू ए बी है और इस पर दो बिंदु हैं। अब एक है अपने पास में, मतलब वही है plus minus under root a square minus b square comma zero है, से खींचे जाने। तो चलिए पहला परपेंडिकुलर ले लीजिए पी वन, और पी वन और पी टू का हमको मल्टीप्लाई फाइंड करना है। तो P one into P two, तो पहला परपेंडिकुलर देखिए इससे गिरेगा इस पर, तो क्या होता है a x one plus b y one plus c, तो कुल मिलाकर के हो जाएगा b cos alpha multiply by under root a square minus b square upon under root b cos alpha यानी b square cos square alpha plus a square sine square alpha multiply by, देखिए दूसरा जो परपेंडिकुलर गिरेगा वो माइनस से है, बट डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव ली जाती है, तो ये कितना आ जाएगा अपने पास में, दूसरा परपेंडिकुलर इस बिंदु से गिर रहा है ना, तो दूसरा वाला भी आ जाएगा अपने पास में b cos alpha multiply by under root a square minus का बी स्क्वायर, ठीक है, ये ऐसा, और whole divided by same quantity आएगी। चलिए तो इसको यदि मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये बन जाएगा b square cos square alpha under root में a square plus b square और नीचे b square cos square alpha plus a square sine square alpha. हम्म अब बताइए सर क्या किया जाए, b square cos square alpha,
तो ऊपर माइनस आएगा ना, A square minus B square आना चाहिए।
sir a square minus b square, thank you so much sir, बिल्कुल अच्छा, a square minus b square. अब सर हमारे पास जो आंसर आ रहा है ये देखिए, हमारे पास आंसर में कोई भी कॉस का टर्म नहीं बच रहा है और कंडीशन में A B, O sir A B भी था, तो a x plus b y minus a b भी हो जाएगा यहाँ पे। हम्म माइनस ए बी दोनों बार में इस्तेमाल होगा, तो मतलब पहले बार में भी माइनस ए बी और सेकेंड और सेकेंड बार में भी माइनस ए बी, क्यों सर?
ए स्क्वायर सी स्क्वायर ये होल स्क्वायर आना चाहिए। हाँ सर हाँ सर।
हाँ, पहले बार में भी माइनस ए बी, मतलब ये क्वेश्चन एक तरीके से थोड़ा इसको फिर से सही करना पड़ेगा। यहाँ पे माइनस ए बी ये बार भी यूज होगा और माइनस ए बी इसमें भी यूज होगा।
वो प्लस का हो जाएगा सर ना, तो A square minus B square आना चाहिए।
और सर यहाँ पे एक्चुअली ये माइनस वाला आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, ऐसा कुछ कह रहे हैं आप क्या?
हाँ जी हाँ जी हाँ ये माइनस आएगा माइनस ए बी होगा तो ये माइनस कॉमन निकालेंगे तो प्लस ए बी आना चाहिए finally.
जी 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 जी, तो ये ये भी माइनस ए बी हो गया, तो ये दोनों प्लस बन जाएँगे, यही कह रहे हैं ना सर?
Yes sir yes sir, mod आके वो प्लस हो जाता है।
हाँ, तो ये दोनों प्लस बन जाएँगे। चलिए चलिए, तो इसको दोबारा कर देते हैं एक बार यहाँ से सॉल्व। सूरज सर जी को प्रणाम करते हैं, नौ वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ सूरज सर जी।
Good evening sir, good evening to all of you and नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ सभी को भाई।
sir आपको भी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो देखिए अब यहाँ से इसको हम ओपन करते हैं तो ये हो जाएगा अपने पास भैया B square cos square alpha और ये हो जाएगा A square minus B square minus A square B square और नीचे हो जाएगा दोनों का मल्टीप्लाई यानी कि B square cos square alpha plus A square sine square alpha. अब ठीक है सर जी?
यस सर अब बाकी
हाँ क्योंकि a plus B A minus B कर दिया है। अब यदि यहाँ से सर हमें ऊपर से बी स्क्वायर कॉमन दिख रहा है, हम्म ऊपर से सर हमें बी स्क्वायर कॉमन दिख रहा है, तो बी स्क्वायर यदि कॉमन
ए स्क्वायर बी स्क्वायर है सर। अ, हाँ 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 सर, बी स्क्वायर है बी।
कहाँ बी स्क्वायर बस कॉमन दिख रहा है सर, तो यहाँ पे आ गया कॉस स्क्वायर अल्फा और ब्रैकेट में A square minus B square और माइनस का ए स्क्वायर, ठीक है सर जी। और यहाँ पे है अपने पास, और मेरा मन कह रहा है सर पूरी एक्सप्रेशन को अपन को कॉस को कॉस में बदल लेते हैं, तो नीचे है B B square cos square alpha plus A square और साइन स्क्वायर अल्फा को one minus cos square alpha.
हाँ हाँ सर, साइन स्क्वायर को one minus cos square करना पड़ेगा।
तो देखिए सर यहाँ पे क्या होने वाला है, नीचे बन जाएगा B square cos square alpha.
पूरा काट दीजिए sir, ए स्क्वायर बचेगा बस।
अच्छा पूरा कट जाए, हाँ सर थोड़ा देख लें, तो माइनस ए स्क्वायर,
बोल दिया सर ने। बी स्क्वायर इसका आंसर आएगा।
अच्छा सर सर काट तो दें पहले।
आंसर
चलिए तो यहाँ से सर ऊपर से तो बी स्क्वायर है और यहाँ पे है cos square alpha A square minus B square और होल का माइनस ए स्क्वायर है, और यहाँ पे है sir B square cos square alpha plus A into A square minus A square cos square alpha. तो यदि यहाँ से बी स्क्वायर इधर तो ऊपर रहने दीजिए जो भी चल रहा है, नीचे यहाँ सर हमारे पास हाँ तो कॉस स्क्वायर अल्फा यदि कॉमन ले लिया जाए तो यहाँ पे बच जाएगा B square minus A square और प्लस का ए स्क्वायर। अच्छा सर, सूरज सर, क्योंकि एक्चुअली ये सारा कार्यक्रम मॉड के अंदर चल रहा है, है ना आशीष सर? बी सर मेरा ये कहना है कि ये सब कुछ मॉड के अंदर चल रहा है तो मेरे ख्याल से ये कैंसिल हो जाएगा और बी स्क्वायर बच जाएगा।
सर आवाज आ रही है।
सूरज सर, हाँ सर देखिए ऊपर क्या है sir, A square minus B square आ रहा है और नीचे आ रहा है B square minus A square, मतलब केवल एक माइनस साइन का फर्क पड़ रहा है सर।
अच्छा कहीं माइनस प्लस कम पड़ा था क्या? तो इसमें आंसर की माइनस का बी स्क्वायर आ रहा है ऑप्शन में?
अ, सर माइनस का बी स्क्वायर ऑप्शन में कहीं नहीं है सर, ओनली प्लस का बी स्क्वायर है।
ओके हाँ सर माइनस कर सकते हैं।
और, और मेरे ख्याल से सर ये ये एक्चुअली मॉड है ना, मॉड में माइनस प्लस कोई मतलब ही नहीं बैठता है ना सर।
डिस्टेंस मेंटेन हो रही है मतलब तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं, बी स्क्वायर माइनस आ जाएगा।
हाँ डिस्टेंस है, डिस्टेंस है, तो इसलिए इसका आंसर बी स्क्वायर बन जाएगा। बिल्कुल सही सर। चलिए मित्रों, बहुत तो ये क्वेश्चन जो एक एनसीईआरटी में भी है ऐसा टाइप का, और उसमें भी ये चीज़ सामने आती है, तो उसको हम लोग को ऐसा लेना पड़ता है। चलिए आगे सर, क्वेश्चन नंबर 74। चलिए, मूल बिंदु पर केंद्र और इकाई त्रिज्या वाले गोले का समीकरण क्या होगा? तो देखिए भैया, मूल बिंदु x माइनस तीन यदि केंद्र यू वी डब्ल्यू है, x minus u square plus y minus v का square plus z minus w का होल स्क्वायर बराबर कितना है, आर स्क्वायर होता है। तो भैया मूल बिंदु पर केंद्र है तो x square plus y square plus z square और आर बराबर एक है, है ना, और इकाई त्रिज्या है।
बी इसका आंसर आएगा।
कौन सा आंसर आ गया सर जी? बी।
बी आना चाहिए ना।
बी चेक कर लूँ सर एक बार आंसर अपना बी ही है कि नहीं है। हम्म, हाँ सर, करेक्ट आंसर बी ही है। अच्छा सर, उसका जो सोल्यूशन दिया हुआ है पिछले वाले का, उसमें सर वाकई में माइनस बी स्क्वायर है और लिखा हुआ है माइनस चिन्ह को छोड़ने पर, मतलब अपना जो आंसर आ रहा था वो बिल्कुल गलत नहीं आ रहा था, वो माइनस बी स्क्वायर आ रहा था।
सर डिस्टेंस है सर, वो डिस्टेंस
हाँ वो डिस्टेंस है तो माइनस बी स्क्वायर का mod equal to b square, कोई दिक्कत नहीं उसमें।
हाँ
चलिए ये भी हो गया। अगले सवाल की तरफ चलते हैं मित्रों। ये हो गया 74 नंबर। यदि सारणिक अव्युत्क्रमणीय है भाई, अव्युत्क्रमणीय मतलब कि जिसको इन्वर्स ना कर सको तो इन्वर्स ना कर पाने वाला मैट्रिक्स क्या होता है, non non singular, mod of A equal to zero.
not equal zero
तो भैया मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो कर दो, तो चलो इसी को सॉल्व कर देते हैं यहाँ से वन के सापेक्ष में।
matrix equal.
तो वन वन एक और छः का गुणा सात चौके अट्ठाईस माइनस का दो, चार चौके सोलह और प्लस का दो और प्लस का एक्स, चार चौके सोलह और दो एकम दो वो भी प्लस का, इक्वल टू कितना जीरो। अट्ठाईस में से छः गए माइनस का बाईस, बाईस और छः अट्ठाईस ही तो होता है। सोलह और दो कितना हो गया अठारह, अठारह दो माइनस का छत्तीस और प्लस कितना भैया चार और दो छः एक्स इक्वल टू कितना, कहाँ हो गया सर?
गड़बड़ हो गया है सर बीच में। अरे ये माइनस टू टाइम्स ये होगा माइनस चौबीस माइनस चौदह देखिए।
हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, माइनस का चौबीस माइनस चौदह, माइनस का चौबीस और माइनस का चौदह, ओ हो हो हो। चलिए तो छः यहाँ हो गया माइनस का बाईस और माइनस का दो और माइनस का चौबीस और माइनस का चौदह, चौबीस और चौदह कितना गुरुजी? चार चार आठ,
ये हो गया चालीस वो अड़तीस।
अड़तीस, माइनस का अड़तीस और प्लस कितना भैया छः एक्स बराबर जीरो, अड़तीस दूनी छिहत्तर प्लस का छिहत्तर माइनस बाईस और प्लस का छिहत्तर और प्लस का छः एक्स बराबर जीरो, तो छः में से दो गए चार, सात में से दो गए कितना पाँच, है ना, और इधर आ गया माइनस का छः एक्स,
अड़तीस दूनी छिहत्तर हो गया।
सर वो अभी एक जगह और गड़बड़ है जो यक्स प्लस यक्स टाइम्स ये होगा सोलह प्लस दो।
चार चौके सोलह, देख रहे हैं सर कितनी गड़बड़ी हो रही है, चार चौके सोलह और प्लस दो अठारह हो जाएगा ये सर, अठारह तिया चौवन हो जाएगा सर, हाँ अठारह बराबर हो जाएगा तो x बराबर हो जाएगा भैया माइनस का तीन।
Minus
ठीक है सर, बिल्कुल सही, ज़्यादा स्पीड भी नुकसान हो रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव के बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, ओ दसवीं क्लास का क्वेश्चन लग रहा है तो देखने में, क्यों गुरुदेव? ठीक है ना। कह रहा है कि अगर समीकरण इतने के मूलों के वर्गों का योग इतना है तो भैया alpha square plus beta square दिया है, alpha square plus beta square बराबर alpha plus beta, alpha plus beta का whole square और माइनस होता है टू अल्फा बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस का पी अपॉन वन यानी पी स्क्वायर माइनस टू और भैया कितना हो जाएगा three Minus three है ना, इंटू माइनस थ्री, और कितना दिया है दस दिया है, तो दस और छः सोलह बराबर पी स्क्वायर, तो पी बराबर कितना, ये तो आप प्लस माइनस टू क्यों सर,
minus two alpha beta. Into minus three. Plus minus plus minus two.
सर छः माइनस का करोगे चार बचेगा।
अच्छा यहाँ छः जाएगा, सही बात है, दस और माइनस छः होगा, प्लस कर दिया भाई साहब, दो तीन है, तो पी स्क्वायर बराबर हो गया चार, तो P equal to plus minus two, सही है, correct answer A।
Lokesh sir
हाँ सर,
आज लोड ज़्यादा हो गया लगता है।
क्या हो गया,
मैं कह रहा हूँ लोड ज़्यादा हो गया है कोचिंग में।
कैसा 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 लोड सर?
लोड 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 दिमाग पे लोड ज़्यादा हो जाता है तो गलती होती है।
नहीं सर, मैं क्या है थोड़ा सा स्पीड इस समय ज़्यादा लेके चल रहा हूँ तो उसमें गलती हो रही है अब, मगर अब कोशिश करूँगा कि रोक के थोड़ा रखूँगा, गलतियाँ ना हो, है ना। अब जैसे यहाँ पर क्या हुआ, वो उधर माइनस छः को प्लस छः करना था, सॉरी यहाँ से प्लस छः है तो मेरे को माइनस छः करना था, तो मैंने उसको प्लस छः कर दिया, ठीक है ना।
हाँ जी।
तो यहाँ पे क्या हो गया था, दस और माइनस का छः। अब थोड़ा ध्यान रखेंगे सर, स्पीड थोड़ी कम कर देंगे। चलिए भैया, उस प्रक्षेप का वेग दिशा जो कि 50 यार्ड दूर और 75 फुट ऊंची दीवार के ठीक ठीक ऊपर से क्षैतिज दिशा में गुजरता है। लो भाई, 50 यार्ड दूर और 75 फुट ऊंची दीवार के ठीक ऊपर से क्षैतिज दिशा में गुजरता है। ये कुछ ऐसा बनेगा डायग्राम। उस प्रक्षेप का वेग ज्ञात कीजिए, उस प्रक्षेप का वेग तथा दिशा ज्ञात कीजिए जो 50 यार्ड दूर तथा 75 फुट ऊंची दीवार के ऊपर, मतलब यहाँ पर जो है प्रक्षेप को फेंकने पर कुछ ऐसा निकलता है और यहाँ पर जो है 50 यार्ड की दूरी पर एक पचहत्तर फुट ऊंची दीवार है। लो भाई साहब, यार्ड दिया है, फुट दिया है और उसके ऊपर से गुजरता है। तो बताइए कितने कोण पे फेंका होगा और किस वेग से फेंका होगा, लगाओ पता। अब तो दिमाग काम करना बंद गुरुजी। हाँ सर, थोड़ा साउंड प्लीज़ कम कर दीजिए, थोड़ा साउंड साउंड कम कर दीजिए सर।
सो इसका कैपिटल आर आपका हंड्रेड हो जाएगा। क्यों?
देखिए यहाँ पे 75 फुट इसकी अधिकतम ऊंचाई है, तो इसका मतलब कैपिटल एच बराबर 75 हो गया, और कैपिटल एच का फॉर्मूला होता है U square sine square alpha upon two G. ये होता है भाई साहब अपने पास में फॉर्मूला इक्वल टू कितना होता है, two G equal to seven है, ये फॉर्मूला हुआ करता है। और दूसरी चीज़ कह रहा है कि जो कि 50 यार्ड दूर और 75 फुट की दीवार के ऊपर। अब अब देखो जी भैया, 75 फुट की दीवार है और 75 फुट की दीवार में जो है वो 50 यार्ड पर जाता है, 50 यार्ड दूर।
सर इसमें कैपिटल आर आपका।
किसी औद्योगिक संस्थान दुर्घटना में 100 घायलों की जांच हुई। हाथ, हाथ, आंख, हाथ तथा पैर से घायलों की संख्या क्रमशः 30, 50, 70 है। 44 घायल ऐसे हैं जिनके आंख, हाथ में चोट आई, हाथ पैर में चोट आई। ऐसे घायलों की संख्या बताना है जिनके हाथ, पैर और आंख तीनों में चोटें आई है, मतलब A intersection B intersection C.
सी।
तो भैया टोटल घायल अपने पास कितने हैं?
सात
किसी औद्योगिक संस्था में दुर्घटना में 100 घायलों की जांच हुई है सर, तो टोटल अपने पास में 100 हैं। 100 इक्वल टू 30 आँख वाले हैं, तो 30 प्लस 50 और प्लस कितना भैया 70, ठीक है ना सर?
हम्म, सत्तर। हाँ।
हाँ, अब जिसके आँख और हाथ में तो मतलब माइनस का 44 और दूसरा 30, 44 ऐसे जिनके अथवा हाथ पैर, अच्छा तीनों 44 हैं सर, <laughs> ये भी 44, ये भी 44, क्यों सर यही ना हुआ?
हाँ हाँ हाँ। नहीं नहीं सर, तीनों का चौवालीस है।
अच्छा तीनों का 44 दिया हुआ है, अथवा इतने में आई हैं इनके हाथ हाथ में अथवा इसमें अथवा इसमें।
तीनों मिला के चौवालीस।
हम्म, अभी बीच में अथवा बट लिख करके कंफ्यूज हो रहे हैं सर ये।
नहीं नहीं सर, वो आर है ना सर, ये या ये या ये।
हम्म, तो वो ऐड ही होगा है ना?
हाँ।
हाँ, मतलब सब्ट्रैक्ट होगा अपने नज़रिए में।
हम्म।
तो चलिए, तो चवालीस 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 एक बार लिखें कि तीन बार लिखें सर? एक ही बार लिखेंगे इसको तो
एक ही बार, एक ही बार, एक ही बार सर।
ठीक है। और अपन ने माइनस है N intersection A intersection B intersection C, ये अपन को प्लस करना पड़ेगा, ठीक है ना सर?
प्लस।
हाँ, तो चलिए 100 और प्लस का भैया तीस पचास सात पाँच बारह एक सौ बीस प्लस तीस एक सौ पचास, एक सौ पचास और माइनस का चवालीस कितना हो गया सर?
हाँ।
एक सौ छः।
हम्म।
गड़बड़ हो रही सर। गड़बड़ हो रही, गड़बड़ हो रही। चलिए सर इसको वेन डायग्राम बनाए क्या इस क्वेश्चन का? चलिए सर तो इस क्वेश्चन का वेन डायग्राम ना करें। किसी औद्योगिक संस्थान में दुर्घटना होने पर सौ घायलों की जाँच हुई है, मतलब सर कुल घायल जो इसके पास में है सौ हैं। आँख तथा पैर से घायलों की संख्या, हाँ चलिए तो बना लेते हैं वेन डायग्राम। ये भाई साहब ये आँख वाले हैं और ये आँख के बाद कौन है, हाथ वाले हैं, तो ये ई फॉर आइज और एच फॉर हैंड है, और इसके बाद जो है पैर, ये है अपने पास एल फॉर लेग। ठीक है, तो आँख, हाथ तथा पैर से घायलों की संख्या तीस, पचास और सत्तर है। तो मैं ये मान लेता हूँ सर कि इसमें कुल जिनकी केवल आँख लगी है वो है एक्स, और आँख में से जो लोग आँख वालों की संख्या तीस है, इसकी पचास है, इसकी सत्तर है। घायलों में से चालीस ऐसे हैं जिनके आँख और हाथ में अथवा हाथ और पैर में अथवा पैर और आँख में चोट आई है। सर आप भले कह रहे हो, मेरे को लग रहा है सर कि चालीस तीनों नहीं है सर, ये अलग अलग हैं चौवालीस सर,
तो उसी इक्वेशन में लिखिए सर एक बार।
है ना। चौवालीस मेरे को लग रहा है कि ये तीनों अलग अलग हैं। अच्छा सर एक बार इससे कर लेते हैं, चलो सर देख लो, ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड है, है ना, ये एक्स है, ये वाई।
वही डायरेक्ट ही करिए, डायरेक्ट ही करिए सर, उसी फार्मूले से ही आएगा।
चलिए तो सौ इक्वल टू हो गया सर अपने पास तीस प्लस सात पाँच बारह, एक सौ डेढ़ सौ, डेढ़ सौ माइनस चवालीस माइनस चवालीस और माइनस का चवालीस, बोलिए ठीक है सर।
एन तीस प्लस पचास प्लस सत्तर।
और plus N A intersection B intersection C, तो सौ और ये हो गया सर एक सौ पचास और माइनस चवालीस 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 कितना होता है सर, चार तिया बारह की दो कैरी आई एक, और चार तिया बारह और एक तेरह, ठीक है ना sir.
हाँ हाँ। Hmm.
A intersection B intersection C, तो ये कितना हो गया सर, एक सौ माइनस एक सौ पचास में से एक सौ बत्तीस गए, कितना हो गया, एक सौ पचास में से एक सौ बत्तीस गए अठारह। ओ भाई क्या हो रहा है ये तो सर, उधर तो कुछ और ही आ जाएगा सर, इतने तो ऑप्शन में ही नहीं है अपने पास में।
किसी औद्योगिक संस्था में दुर्घटना होने पर सौ घायलों की जाँच हुई।
हम्म टोटल हंड्रेड है सर। सर एक मिनट इसको इससे करने दो सर थोड़ा सा। आइए इसको इससे कर दें वेन डायग्राम में, कई वो वाले थे ना फुटबॉल वाले क्वेश्चन। एक्स वाई जेड है, मान लीजिए सर ये यू घायल हैं, ये वी हैं, ये डब्लू है और ये पी है, ठीक है सर। हम्म तो अपने पास कह रहा है कि टोटल जो अपने पास में एक्स सौ घायलों की जाँच हुई है, जिसमें से आँख हाथ पैर, आँख हाथ पैर से घायल, आँख में सर तीस हैं, तो केवल आँख नहीं लिखा है सर, तो x plus U plus P plus V equal to thirty, ठीक है सर। और फिर y plus W, y plus U plus P plus W equal to कितने हैं सर, फिफ्टी। और जो पैर वाले हैं, लेग वाले, वो हैं Z plus U plus U का एक आएगा, Z plus W, Z plus W plus P plus V equal to कितने अपने पास सर, सत्तर, ये हैं। अब कह रहा है चौवालीस ऐसे हैं जिनके आँख और हाथ में अथवा हाथ और पैर में अथवा पैर और आँख में चोट आई है। आँख और हाथ में, आँख ये है, हाथ ये है, हम्म तो U plus P equal to forty four equal to P plus V equal to P plus W, ये है सर। अब क्या किया जाए सर, अब यदि मैं टोटल इनको ऐड कर लेता हूँ सर, तो मेरे पास टोटल घायल इंसान आ सकते हैं। अगर मैं टोटल इनको ऐड कर लूँ सर, तीस पचास और सत्तर को ऐड कर लूँ तो मेरे पास टोटल घायल इंसान आ सकते हैं। U plus P, P plus V, P plus W हैं, और यदि मैं इनको पूरे को ऐड कर लूँ, U plus P plus V, U plus P plus V, sir question नहीं आ रहा है समझ में।
सर देखिए एक चीज़, यहाँ पर जो है हमारे पास में x plus u plus p plus w equal to इतना है, तो हमारे पास सर जो x की वैल्यू हो जाएगी x इक्वल टू केवल आँख मतलब टोटल आँख वाले जो हो जाएँगे वो इतने हो जाएँगे। हम्म तो यदि यहाँ से देखा जाए सर तो x इक्वल टू हो जाएगा thirty minus u plus p plus v, ठीक है। यहाँ से y की वैल्यू हो जाएगी sir fifty minus u plus p plus w, और यहाँ से z की वैल्यू हो जाएगी सेवेंटी माइनस u, u कहाँ है भाई, हाँ w plus p plus v, ये हो जाएँगे, ठीक है। और अब हमारे पास टोटल कह रहा है कि ये जो टोटल कैंडिडेट है हमारे पास, आँख वाले, हाथ वाले और जेड वाले, तीनों को मिला करके हमारे पास सर सत्तर ये लोग हैं, मतलब number of people union X union Y union Z, हमारे पास कितने हैं, सौ लोग हैं, सॉरी, तो टोटल हमारे पास सौ लोग हैं, तो टोटल हमारे पास सौ लोग हैं, मतलब एक्स वाई और जेड मिला करके हमारे पास जो है सौ लोग हैं। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं इसको लिख सकता हूँ thirty minus U plus P plus V plus fifty minus U plus P plus W और plus seventy minus W plus P plus V. अब देखिए सर, यदि हमने ऐसा किया है तो हमने किस चीज़ को यहाँ पर जो हमने सर देखिए यहाँ पर u को दो बार इन्वॉल्व कर लिया, w को दो बार इन्वॉल्व कर लिया, v को दो बार इन्वॉल्व कर लिया और साथ ही साथ p को हमने तीन बार इन्वॉल्व कर लिया। यहाँ पर ये हमसे मिस्टेक हुई है, तो हम एक एक बार जो है इनको हम चाहेंगे कि एक एक बार इनको हम, मतलब हमसे इसको माइनस किया ना, तो एक बार हमने थर्टी में से यू पी वी, हम्म, ये तो हो गया प्योर, ओके, इक्वल टू, और साथ में हमें जोड़ना पड़ेगा किसको, एक बार u को, एक बार p को, एक बार v को, एक बार w को। अब सही है sir, equals to hundred, now it is correct. अब देखिए सर, अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो u हमारे पास कितने बार है, एक u यहाँ से गया, एक u यहाँ से गया और एक u plus हो जाएगा। तो 30 और 50, 80 और 70, 120, ओके, और 120, 30, 50, 80, 80, 70, 150 हो गया, सॉरी। तो 150 यहाँ लिख देता हूँ मैं, थोड़ी सी जगह कम पड़ रही है अब। 150 ये हो गया है, और minus U minus U two U, और प्लस का यू ये हो जाएगा और प्लस का यू ये हो जाएगा। तो मतलब कुल मिलाकर के यू बच ही नहीं रहा है। माइनस यू माइनस यू, ये v है, okay, sorry sorry sorry, minus U minus U और प्लस का यू, तो अपने पास में कितना बचेगा, एक माइनस यू बचेगा, ऐसे एक माइनस we बचेगा और एक क्या बचेगा, माइनस का डब्लू बचेगा। राइट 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 राइट। और पी कितने बचेंगे, एक पी यहाँ पे, तीन पी यहाँ पे है और तीन पी इधर माइनस के हैं और एक पी प्लस का है, तो माइनस का टू पी बचेगा। हम्म, इक्वल टू कितना हो गया, हंड्रेड। चलो तो यहाँ से मैं चला जाऊँ तो इधर पे मेरे पास आ जाएगा hundred equal to U plus V plus W plus two P, okay. और U plus V plus W मतलब जिनके दो अंगों में चोट लगी है वो लोग, वो कितने हैं, फोर्टी फोर हैं। So hundred equal to forty four plus hundred equals to forty four plus two P, right. यहाँ पे हमारे पास ऐसे लोग कितने हैं और अभी बचा कितना यहाँ से, यहाँ पे हमारे पास फिफ्टी बचा ना, सॉरी फिफ्टी, तो fifty is equal to forty four plus two P, fifty equals to हो गया forty four plus two P, so two P equal to हो गया फिफ्टी माइनस फोर्टी फोर बोले तो सिक्स, तो p equal to three. Check करते हैं p इक्वल टू थ्री है क्या ऑप्शन में, यस। तो करेक्ट आंसर ऐसे लोग जिनके दोनों अंगों में चोट लगी है, थ्री लोग हैं। तो मेरे साथ यहाँ पे जो लोग जुड़े हैं उनको समझ में आया है कि क्या हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सूरज सर कुछ बताइए, क्लियर हुआ?
हाँ हाँ सर, जो थ्री आया है वो वन हंड्रेड सिक्स
हाँ वो सही कह, वो सही कह रहे थे सर आप, जो था ना वो, हम्म, वो सर वो सही था कि तीनों का टोटल था वो सम,
सौ माइनस सिक्स है। हम्म। हाँ सर।
तीनों का टोटल ही है वो सर सम,
हाँ हाँ।
जो आप कह रहे थे वो तीनों का टोटल ही है, एकदम सही कह रहे थे।
हम्म।
चलिए सर ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये हो चुका है 89 भी डन। नाउ क्वेश्चन नंबर 90, इसकी तो सर आप ट्रिक बताते होंगे बच्चों को, इसको करने का तरीका क्या होता है। इसका ट्रिक हमको एक चीज़ समझ में आई सर, सीधे पावर को गुणे में जान दो और कोई दिक्कत नहीं है, सबसे बढ़िया तरीका।
हाँ हाँ।
तो x की पावर सर है माइनस तीन बटे पाँच और उसका लगा है रूट, तो वो भी हो गया एक बटे सर पाँच रूट लगा है तो एक बटे पाँच, ठीक है ना सर।
हाँ। हम्म हम्म।
और ऊपर लगी है माइनस पाँच बटे तीन और उसके ऊपर लगी है पाँच, ठीक है सर।
हम्म। हम्म।
तो पाँच से पाँच कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल, और ये पाँच से ये पाँच कैंसिल और तीन से तीन कैंसिल, तो आंसर आ गया एक्स। चलिए गुरुदेव, निम्न आकृति में यदि P Q perpendicular to P S, P Q, P Q जो है वो पी एस पर परपेंडिकुलर है। चलिए मतलब ये एंगल 90 डिग्री है। P Q parallel to S R, P Q parallel to S R, ठीक है। पी क्यू जो है वो एस आर के पैरेलल है, तो ये ट्रांसवर्सल हो गया। तो ट्रांसवर्सल हुआ तो अगर ये एंगल 28 है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा, 28 हो जाएगा। और ये एंगल अगर
नहीं नहीं सर, नहीं वो नहीं होगा सर।
आ,
ये sir x plus twenty eight is equal to sixty five होगा अल्टरनेट एंगल से।
नहीं वो 28 भी तो होगा ना सर, एक मिनट एक मिनट,
नहीं नहीं सर, ये दोनों लाइन पैरेलल नहीं है ना सर। मैं बता रहा हूँ सर।
देखिए देखिए सर ये पैरेलल है इसके, क्लियर है, ये पैरेलल है इसके, और यहाँ पर P Q parallel to S R है और पी क्यू परपेंडिकुलर टू यहाँ पे तो ये 90 डिग्री है।
हाँ हाँ। हम्म।
सर एक चीज़ ये देखिए कि ये एंगल अगर 90 डिग्री है तो यकीनन ये वाला पूरा एंगल भी कितना होगा, 90 ही होगा सर। ये टोटल, ये टोटल इसको 90 होके तो देना पड़ेगा।
नहीं। हाँ हाँ।
अब इसके बाद सर यहाँ से कोई लाइन आ रही है,
बिल्कुल सर। हम्म।
यहाँ से कोई लाइन आ रही है सर तो तो अपने पास में और एक लाइन ये है।
हम्म।
अच्छा ये पैरेलल नहीं है, ठीक सर।
हाँ। सर मैं कह रहा हूँ x plus twenty eight is equal to sixty five ये alternate interior angle.
Hmm x plus twenty eight equal to sixty five तो x ये वाला है और ट्वेंटी एट ये वाला है और सिक्सटी
Sixty five. हाँ। हाँ हाँ। जेड शेप पे बन रहा है ना सर, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है ये। तो यक्स का value sixty five minus twenty eight.
हाँ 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 हाँ। X plus twenty eight equal to sixty five हाँ ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बन रहे हैं, बिल्कुल सही बात है।
हाँ। तो ये सैंतीस आ जाएगा, यक्स का वैल्यू सैंतीस डिग्री आ जाएगा।
बिल्कुल सही बिल्कुल सही।
हाँ सर।
हम्म।
अब देखिए यक्स और प्लस एंगल पी पे नाइन्टी प्लस वाई है,
हम्म नाइन्टी प्लस वाई है।
तो वाई यक्स प्लस वाई बराबर नाइन्टी होगा।
एक्स प्लस नाइन्टी प्लस वाई है। नाइन्टी प्लस वाई है वो किसके अच्छा ट्रायंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से हाँ हाँ ठीक है।
नहीं सर, वो देखिए जो राइट एंगल ट्रायंगल है उसमें x plus y equal to ninety degree होगा, तिरपन हो जाएगा ये।
बिल्कुल बिल्कुल होगा बिल्कुल होगा बिल्कुल होगा सर। करेक्ट है, करेक्ट आंसर।
तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, यक्स का वैल्यू सैंतीस, वाई का वैल्यू तिरपन।
बिल्कुल सही सर।
इसमें एक ऑप्शन सर तिरपन सैंतीस भी लिखा हुआ है, देखिए।
<laughs> तो इसमें पहले x मांगा गया, बाद में y मांगा गया है, तो उसका ध्यान रखना पड़ेगा अपन को।
हाँ। कर देना है हाँ।
हाँ इसका अपन को ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए ये हो गया। अगला क्वेश्चन है, यदि px का मान गुणनखंड, तो ये तो सर रिमाइंडर थ्योरम लगा देंगे, इसमें कुछ है ही नहीं है।
हाँ फैक्टर थ्योरम वन रख दो आंसर।
हम्म वन रख देंगे, आंसर आ जाएगा।
माइनस वन।
अगला क्वेश्चन है सर 93। अगला क्वेश्चन है 93, श्रेणी इतने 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 के अनंत पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो दो तरीके होते हैं, या तो इसका एनवा पद बना करके समेशन रूल लगा लीजिए, या आप जो है पद बना करके ऐसा कुछ माइनस आइनस करके जोड़ते जाइए। तो ऐसा बेहतर नहीं लग रहा है। तो देखिए दो तीन चार है, तीन चार पाँच है, तो ऊपर है sir two n plus one, two n plus two, two n plus three. क्यों सर?
हम्म।
ऊपर का जो एनवा पद बन जाएगा, ऊपर का तो बन गया sir two n plus one, क्योंकि एन की वैल्यू वन डाली है सर, वन पे three four five, odd number, और मतलब टू एन प्लस वन, नहीं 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 सर, नहीं बन रहा, नहीं बन रहा, नहीं बन रहा,
सर ऊपर बनेगा N plus two.
N plus two बनेगा, बिल्कुल सही बात है सर, ऊपर बनेगा N plus two, A P बन रही सर ऊपर,
हाँ।
और नीचे सर वन टू फोर और टू थ्री फाइव, मतलब n n n plus one और n plus two,
नीचे बनेगा N N plus one N plus three.
n plus three, हाँ n n plus one n plus three है ना, एन एन प्लस वन और एन प्लस थ्री।
हम्म।
अब सर जिल्दबाजी नहीं, अपन पहले चेक कर लें कि ये सही बन रहा कि नहीं बन रहा, दूसरे में डाल करके दो तीन और दो प्लस तीन पाँच, तीसरे में तीन, तीन प्लस एक चार, तीन तीन एक, बिल्कुल सही बन रहा सर।
अब ये आ चुका है सर। अब इसको अपन को सिग्मा तो लगाना है, मगर पहले इसको अपन को ऐसे कन्वर्ट करना है कि सर ये उसमें आ जाए। पार्शियल फ्रैक्शन करें सर, है ना इसका? क्यों सर? अब इसको अपन को अपॉन की फॉर्म में लेकर के आना है तो बताइए इसका क्या तरीका होता है?
हाँ सर। हाँ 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 सर।
N plus one minus one करके कर दें इसको पहले। N plus one n plus one plus one कर दें, है ना सर?
हाँ।
N plus one plus one लेके कर देते हैं तो ये जल्दी हो जाएगा। देखिए सर, करते हैं इसको। तो ऊपर जो है टी एन इक्वल टू है अपने पास एन प्लस वन और प्लस वन तो एन प्लस वन के नीचे है n n plus one n plus three और यहाँ भी n n plus one n plus three. N plus one से एन प्लस वन कैंसिल तो one upon n into n plus three और plus one upon n into n plus one into n plus three. ये अपने पास आ गया है। सर, एक चीज़ बताइए कि क्या अपन इसको, अब यहाँ पे एन की वैल्यू वन टू थ्री लेकर के ना जोड़ करके लिख लें इस तरीके से, जैसे अलग अलग जोड़ते हैं। नहीं नहीं नहीं, उसमें माइनस आना चाहिए पहले, तब जोड़ पाएँगे। अब क्या किया जाए सर?
इसको कुछ सर सेट करना पड़ेगा जिसमें से टर्म अल्टरनेटिवली कटते चले जाएँगे।
हम्म। देखिए सर, सेट करने का एक तरीका पार्शियल फ्रैक्शन, बेस्ट तरीका पार्शियल फ्रैक्शन ही है। तो अपन मेरे ख्याल से टाइम ना ख़राब करते हुए पार्शियल फ्रैक्शन लगा दें, क्यों सर?
हम्म हम्म।
चलिए तो पार्शियल यदि लगा देते हैं तो पार्शियल से ये जल्दी सेट हो जाएगा। चलिए तो मैं एक काम करता हूँ, टी एन को मैं इधर पे बता देता हूँ। T n is equal to a upon n plus b upon n plus one और plus c upon n plus three. तो कैसे आता है सर? सबसे पहले एन की वैल्यू ज़ीरो डाल दो तो ऊपर आ जाएगा कितना? ज़ीरो प्लस टू मतलब कि टू, नीचे ज़ीरो प्लस वन और यहाँ फोर, तो sir sorry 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 three, तो टू बाई फोर यानी कि वन बाई टू। तो पहला आ गया sir one upon two n. दूसरा b n plus one equal to zero n equal to minus one, तो ऊपर माइनस वन प्लस टू मतलब वन बचा, नीचे माइनस वन और इसको तो हाथ नहीं लगाओगे, और माइनस वन प्लस थ्री मतलब कि टू, तो माइनस वन बाई टू, ठीक है सर,
माइनस हम्म हम्म।
और एन प्लस वन, और लास्ट में n plus three equal to zero, तो ऊपर माइनस थ्री प्लस टू यानी ऊपर बच गया माइनस वन, इधर पे माइनस थ्री और माइनस थ्री प्लस वन मतलब माइनस का Two, minus three plus one मतलब माइनस का टू, माइनस माइनस प्लस हो गया और ऊपर minus minus one by six, तो ये भी हो गया माइनस वन बाई सिक्स और ब्रैकेट में एन प्लस थ्री। ठीक है सर, ये हो गया अपने पास में T N. Now S N equal to sigma T N infinity, ओ वो तो नहीं जाएगा इसमें क्योंकि ऑप्शन ई के टर्म्स में नहीं है, मतलब इस तरीके से अपन नहीं जा सकते हैं। अब अपन को वही रूल लगाना पड़ेगा सर। अब यदि सर अपन पे यहाँ पे एन टेंस टू इन्फिनिटी कर दें तो one upon N one by infinity E हो जाएगा सर ये, और ई के टर्म्स में आंसर नहीं है सर। यदि ई के टर्म्स में आंसर होते तो एक बार अपन कर लेते sir, E by six six करके कुछ बनता, बट एन माइनस थ्री है सर, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी ई के टर्म्स में भी लाने के लिए, बहुत ज़बरदस्त मेहनत करनी पड़ेगी। चलिए सर क्या किया जाए सर। अब वही सर रख करके जोड़ना पड़ेगा सर, अलग अलग सीरीज़ को रख करके जोड़ना पड़ेगा और रख करके जोड़ने के बाद जो आंसर मिलेगा वही उस तरीके से समझ में आएगा क्या आंसर होगा। बहुत मेहनत लग जाएगी सर, इससे अच्छा है कि इस क्वेश्चन को तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आए तो छोड़ दो। क्या कह रहे हैं सूरज सर, कुछ सलाह दीजिए प्लीज़।
इसको सर थोड़ा सेट करना पड़ेगा, ये डायरेक्ट जैसे one upon n plus one minus one upon n plus two करके सेट करके सॉल्व करते हैं, इस तरीके से सेट हो जाएगा, जल्दी आएगा।
चलिए सर।
ऐसे जब तक वो नहीं सेट हो पाएगा तब तक नहीं आ पाएगा सर,
हम्म हम्म हम्म
टाइम टेकन है ऐसे।
हम्म
अगला स्किप करिए सर, अगला देखिए।
वन हम्म सर इसको स्किप करते हैं, इसको ड्यू लगाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है देखिए 94। क्वेश्चन नंबर 94 है कि अगर f x equal to x square है और g x equal to x cube है, एक्स वास्तविक है तो एफ एक एक ही है और जी एक एक ही नहीं है। अच्छा, और वास्तविक में संख्याओं में बोल रहा है तो एफ एक एक ही है, तो देखिए सर एक्स स्क्वायर जो है वो तो एक एक ही बिल्कुल नहीं है और g x equal to x cube बिल्कुल एक एक ही है, क्योंकि ग्राफ से पता चल रहा है पहले वाले का ग्राफ ये जाएगा सर, तो एक्स वाई एक्सेस पे पैरेलल आने पर दो पॉइंट पे काट रहा है, एक एक ही नहीं है, और एक्स क्यूब का ग्राफ इस तरीके से आता है तो ये एक एक ही है। तो आंसर हो गया इसका सर सी वाला, हम्म, कि एफ़ एक्स जो है, अब एक मिनट सर, एक एक फलन g x equal to x cube, g x एक एक ही है, बट आंसर दिया है सर कि जी एक्स भी एक एक ही नहीं है। क्यों नहीं है सर एक एक ही फलन? जी एक्स तो है ना चाहिए सर। जी एक्स में क्या दिक्कत है sir? G x equal to x cube है ना, एक्स क्यूब तो सर विषम फलन है, और विषम फलन तो सर एक दृष्ट वर्धमान या एक दृष्ट ह्रासमान होगा। क्या समस्या है?
इसमें सर ऑप्शन सी करेक्ट होगा सर।
ऑप्शन नंबर सी,
हम्म ये क्या है कि एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, ये जो एफ है ये मैनी वन है और जी एक्स वन वन है।
हाँ तो सी ऑप्शन सही हुआ ना सर?
Option C, option C correct है सर।
जी सर वही कह रहा हूँ मैं कि ऑप्शन सी करेक्ट होना चाहिए। चलिए 95 एक्स अक्ष पर किसी अरे भैया क्या पूछ रहा है बिंदु रूप, कोई नहीं माने। चलिए अगला क्वेश्चन है sir cos x theta sine theta, तो इसका तो directly sir formula class tenth का है, इंडक्शन थ्योरम क्लास ट्वेल्थ का है, cos n theta sine n theta minus sine n theta है ना, बी ऑप्शन है ना सर,
E M I. हम्म हम्म
ये तो क्लास ट्वेल्थ की बुक में है मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि अल्फा बीटा गामा इस प्रकार है कि alpha plus beta plus gamma equal to two, alpha square plus beta square इतना है, अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर प्लस गामा की पावर फोर। एक मिनट सर, पहले मैं दिमाग इसमें ही लगाऊँगा कि शॉर्ट ट्रिक जा सकती कि नहीं जा सकती। देखिए कह रहा है यदि तीन इक्वेशन इस प्रकार है कि alpha plus beta plus gamma equal to two, एक इक्वेशन इस प्रकार है कि alpha plus beta plus gamma equal to two, एक मिनट सर, तो और alpha square plus beta square plus gamma square equal to six, ओ तीन कंडीशन दे दी sir, alpha plus beta plus gamma equal to two, alpha square plus beta square plus gamma square equal to कितना है, आठ है, और alpha cube plus beta cube plus gamma cube equals to कितना है, ये भी भाई साहब सर मेरे ख्याल से ऊपर वाला छः दिख रहा है मेरे ख्याल से, अल्फा क्यूब, हाँ वो छः है सर, ये छः है, और alpha cube plus beta cube plus gamma cube equal to कितना है, आठ है।
हम्म
तो आपके पास बताना है अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर प्लस गामा की पावर फोर। तो यदि सर मैं इसको alpha square plus beta square लिखूं तो alpha square plus beta square इसको लिखा जा सकता है sir alpha square plus beta का square minus two alpha square beta square, yes और नो सर?
हम्म हम्म
और इसे लिखा जा सकता है सर,
सर इसको इसको ऐसा है ना sir, alpha square plus beta square plus gamma square के होल स्क्वायर से डील करिए इसका।
अच्छा इसको alpha square plus beta square plus gamma square के होल स्क्वायर से डील करें। चलिए तो डील कर देते हैं सर बिल्कुल।
हाँ
यदि इसको मैं लिखूं alpha square plus beta square plus gamma square के होल स्क्वायर से तो अल्फ़ा की power four plus beta की पावर फोर प्लस गामा की power four plus two alpha square plus beta square.
Equal to alpha square beta square plus काटिए sir.
नहीं सर नहीं सर। अच्छा हाँ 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 प्लस कटेगा सही से।
Two A B plus two B C plus two C A हाँ।
तो सही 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 कह रहे हैं। तो two alpha square beta square plus two beta square gamma square. हाँ plus two alpha square beta square plus beta square gamma square plus alpha square
Plus gamma square alpha square.
gamma square. ठीक है सर?
हाँ। अब
अब ये देखिए इसकी वैल्यू हमारे पास दे रखी, इसकी वैल्यू छः है तो छः का स्क्वायर छत्तीस हो गया और plus
is equal to x लिखिए सर। Is इक्वल टू यक्स लिखिए उसको।
क्या कि इसको
उसको यक्स लिखिए जो निकालना है हाँ।
हाँ उसको x लिख लेते हैं प्लस टू। अब ये sir alpha square beta square beta square gamma square alpha square gamma square, ये मल्टीप्लाई फॉर्म में है,
ये सर पूरा हाँ सर।
ये पूरा मल्टीप्लाई फॉर्म में है।
हाँ हाँ उसको लिखिए सर तो उसको निकलवाते हैं ना अभी alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर से।
हम्म तो इसको two alpha square alpha beta square लिख दूँ, अलग अलग कर दें इसको।
हाँ लिख दीजिए sir alpha square beta square plus beta square gamma square.
Alpha square two बाहर करके alpha square beta square plus beta square gamma square plus alpha square gamma square. एक मिनट सुनिए ना सर, अगर देखिए आप ध्यान से, यहाँ से यदि मैं सर बीटा स्क्वायर कॉमन ले लूँ तो सर ये अंदर बचेगा alpha square plus gamma square, वो बाद में सिक्स माइनस बीटा स्क्वायर बच जाएगा सर।
हम्म। सर उसको alpha beta beta gamma gamma alpha की वैल्यू यहाँ से निकालिए ना alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर से।
हम्म, तो सर जी अपने पास वो तो निकल जाएगी, मगर अपन को alpha beta beta gamma gamma alpha चाहिए ना।
वो निकलेगा सर, आप रखिए पहले alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर लिखिए।
लीजिए भैया, alpha plus beta plus gamma का whole square equal to alpha square plus beta square plus gamma square plus two bracket में alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha.
हाँ।
ये लीजिए भाई, इसकी value alpha plus beta plus gamma, ये जो वैल्यू है alpha plus beta plus gamma की वैल्यू टू दी है, ठीक है ना सर, तो टू का स्क्वायर फोर हो गया, और alpha square beta square gamma की वैल्यू छः दी गई है, तो ये छः हो गया, plus two alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha.
हाँ।
अब बताओ क्या करूं सर मैं?
अब सर उसको माइनस करिए चार में से छह गया माइनस दो माइनस वन आ गया। Alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha की वैल्यू माइनस वन आ गई।
बिल्कुल सही है, तो माइनस वन इक्वल टू हो गया alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha की वैल्यू।
तब फिर से स्क्वायरिंग करिए sir one is equal to उसी का उसी करिए सर इसी करिए अभी वन इज इक्वल टू
मैं यही तो कह रहा था सर, ये आपको नहीं लग रहा है बड़ा हो रहा है, इससे सरल तो फिर वैसे निकल जाता। वन इक्वल टू Alpha square beta square plus beta square gamma square plus gamma square alpha square plus two ये इंटू ये alpha beta square gamma plus beta gamma square alpha plus alpha square beta gamma.
बार हाँ अल्फा हाँ अल्फा भी हाँ।
लो भैया,
हाँ इसमें अल्फा बीटा गामा कॉमन लेना पड़ेगा सर अभी।
तो one equal to alpha square beta square beta square gamma square. अब ये भी तो दानव बच गया sir, alpha square beta square.
इसको वाई वाई कर लीजिए सर, वाई इसी की वैल्यू रखना है वहां पे।
अच्छा इसको वाई सपोज कर लें, चलिए इसको वाई सपोज कर लिया, प्लस टू, यहाँ से alpha beta gamma कॉमन ले लिया तो अंदर alpha plus beta plus gamma बच गया, जिसकी वैल्यू भाई साहब two, alpha plus beta plus gamma की वैल्यू अपने पास में है टू, ये रख दिया जी टू।
हाँ हाँ। Plus alpha beta gamma common ले लीजिए। two. अभी इसमें सर अभी और हज्जो हजीत करना है, एक फार्मूला और लगेगा।
<laughs> अभी alpha into beta into gamma चाहिए। अब सर सुनिए, हमारी सुनिए, हमारी सुनिए, आप, हम आपकी बात कर रहे हैं।
हाँ।
देखिए सर यहाँ पे छः का स्क्वायर छत्तीस हो गया, हाँ या ना, और यहाँ पे जो निकालना अपन को एक्स निकालना है अपन को, है ना, अल्फा की पावर फोर प्लस टू।
हम्म हम्म। हाँ प्लस
अब रुकिए सर, देखिए यहाँ से, देखिए सर यहाँ से यदि मैं, यहाँ से यदि मैं बीटा स्क्वायर कॉमन ले लूँ, क्या ले लूँ कॉमन, बीटा स्क्वायर, तो alpha square plus gamma square बच गया, और alpha square plus gamma square equal to six minus beta square, ठीक है सर।
स्क्वायर कॉमन ले लीजिए सर। हाँ हाँ। six minus beta स्क्वायर। अब अब हाँ सर।
और प्लस यहाँ है सर अल्फा स्क्वायर और साथ में है गामा स्क्वायर, फंस गए सर।
गुरुजी मैं जो बता रहा हूँ ना, इसमें तीन फार्मूलों का यूज करने के बाद आंसर आएगा सर, इतनी आसानी से नहीं आएगा।
जी गुरुदेव,
अब सर अगला फार्मूला लिखिए जो अल्फा बीटा गामा की वैल्यू निकलेगी, बताएं?
वो थ्री ए बी सी वाला, A plus B plus C <laughs> वो वाला, A A cube plus B cube plus C cube, alpha cube plus beta cube plus gamma cube, है ना।
हाँ। लिखिए sir. हाँ। हाँ हाँ लिखिए sir, alpha cube plus beta cube plus gamma cube
चलिए लिख लेते हैं सर जी। चलिए तो alpha cube plus beta cube plus gamma cube
minus three alpha beta
minus three alpha beta gamma equal to alpha plus beta plus gamma bracket में alpha square plus beta square plus gamma square minus alpha beta minus beta gamma minus gamma alpha, है ना सर।
और ब्रैकेट में alpha square plus beta square minus alpha beta minus beta gamma minus alpha. हाँ।
हम्म,
क्यूब वाले का वैल्यू इसीलिए दिया है सर वो,
तो इसका, इसका value alpha plus beta plus gamma cube का आठ दिया हुआ है।
इसीलिए दिया है एट।
हम्म, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर आप, इसीलिए दिया है कि अपन कुछ कर पाएँ। तो आठ minus three alpha beta gamma equal to two, और यहाँ पे आ जाएगा sir alpha, alpha plus beta plus gamma,
इसीलिए दिया सर कि तीनों फार्मूला आप यूज कीजिए। इसकी वैल्यू है to, इसकी वैल्यू है छः।
इसकी वैल्यू छः निकाल ली अपन ने, दी है ये तो,
नहीं नहीं, alpha plus beta plus gamma two दिया है सर,
हाँ, और alpha square plus beta square plus gamma square का वैल्यू छः दिया है, बहुत बढ़िया, ये अपने को छः दिया हुआ है।
उसका वैल्यू छह है। और ये माइनस माइनस वन,
हाँ, और माइनस इसकी वैल्यू तो अभी अपन ने निकलवाई ना सर, हाँ ये माइनस वन है, तो ये माइनस माइनस वन हो जाएगा, minus minus one plus one हो जाएगा, सेवन।
minus common लेंगे तो उसका वैल्यू माइनस वन है। तो प्लस वन। सात दूनी चौदह।
तो आठ minus three alpha beta gamma बराबर सात दूनी चौदह, आठ माइनस चौदह बराबर माइनस छः, हाँ या सर, बराबर three alpha beta gamma, alpha beta gamma बराबर माइनस दो,
बराबर थ्री अल्फा बीटा हाँ हाँ। हाँ।
ठीक है ना सर।
हाँ हाँ सर अब पुट करिए वहाँ जाके।
चलिए भैया आ गया आंसर। तो वन बराबर ये सर अपन को y alpha square beta square gamma square है ना सर।
हाँ इसको वाई लिखिए हाँ वाई प्लस
अभी ये निकलेगा one plus two alpha into beta into gamma कितना आया sir, minus two, minus two, तो minus two into plus two हो गया माइनस फोर, माइनस फोर हो गया और माइनस चार मतलब वन बराबर वाई माइनस आठ, तो वाई बराबर नौ हुआ है सर।
to ये आया minus minus two माइनस सात हो गया। नौ। अब वाई का वैल्यू रखिए।
तो मतलब इसका वैल्यू जो है सर नौ आ गया है, ठीक है ना सर,
हाँ नौ। इसका वैल्यू रखिए वहाँ।
इसका वैल्यू नौ आ गया है।
हाँ वहाँ रखिए जहाँ आप अभी कर रहे थे सर सेट। और जहाँ यक्स लिखे हैं सर एकदम पहले पेज पे जहाँ शुरू किए थे।
हाँ ये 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 है सर यहाँ पर।
नौ दूनी अठारह।
चलिए तो alpha square plus beta square plus whole, यही ना चाहिए सर हम लोग को। हाँ तो चलिए छत ये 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 फालतू आ गया था।
हाँ ये सर छत्तीस बराबर यक्स प्लस दो गुणे नौ।
छत्तीस बराबर एक्स प्लस दो गुणे नौ, नौ दूनी अठारह और छत्तीस
माइनस अठारह।
माइनस अठारह बराबर एक्स, तो एक्स का मान अठारह। ओ भैया
तीनों फार्मूला सर यूज करना पड़ेगा इसके पहले कोई ट्रिक ही नहीं जानते।
कुल मिला के सर इस क्वेश्चन को जो अटेम्प्ट करेगा वो जिंदगी खराब कर लेगा अपनी।
नहीं नहीं सर ऐसी बात नहीं बहुत तेजी से भी कर सकते हैं इसको।
सर कितना भी तेजी से करोगे सर तीन मिनट से कम तो नहीं ले पाएगा कोई बंदा सर।
सर ऐसा है ना फार्मूला याद रहेगा ना सर तो ये जो A plus B plus C का होल स्क्वायर हम कर रहे हैं ये नहीं लिखेंगे डायरेक्ट हम वैल्यू रखेंगे ना सर खटाखट खटाखट सब सेट हो जाएगा जल्दी से।
हम्म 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 चलिए सर ठीक, अच्छी बात है। अब चलिए भाई साहब ये इसका त्रिज्या है, कह रहा है ए सी बराबर बी सी, तो ये हो जाएगा पैंतालीस डिग्री, साफ दिख रहा है।
हाँ सर।
चलिए आठ मिनट चालीस सेकेंड इतना हो गया। N C one N C two two C two, ये तो सर वो उससे डिफ्रेंशिएशन से होगा सर, यही है ना। वन सी वन तो ये होता है सर टू की पावर एन होता है सर, अगर एन सी जीरो से चला जाए तो। N C N C one N C two, N C zero से चलते हैं तो टू की पावर एन होता है, और डिफ्रेंशिएशन कर दिया जाए तो एन इंटू टू की पावर एन माइनस वन,
हम्म।
तो आंसर होगा इसका सी, ठीक है ना सर?
हाँ हाँ सर।
हम्म भैया अब इसका कह रहा है कि x plus two, x plus three, x plus three, x plus four और x plus two, x plus four का मासपा क्या है? तो सर दो तीन तीन चार दो चार, इसमें कुछ कॉमन नहीं है सर इसका, मतलब कोई भी नंबर ले लें या तो अपन में, है ना सर, कोई भी नंबर x की वैल्यू डाल के, तो इसका मासपा वन आएगा।
वन वन वन। वन ही है सर।
इसको करने का तरीका सर कोई नंबर लेके भी कर सकते हैं ना अपन सर?
नहीं नहीं सर, वन ही आएगा सर। देखिए वो ऑलरेडी लिखा है ना सर, जैसे मान लीजिए पहला दूसरा केवल होता तो इसका मासा या तीनों में जो कॉमन हो वही मासा है।
हम्म मासपा मतलब तीनों में होना चाहिए, सब समझ गए ना? हम्म वही मासा है, ठीक है,
तीनों में कुछ कॉमन है तो ये है वो क्या बोलते हैं उसका नाम, अरे बहुत अच्छा नाम है, को प्राइम नंबर।
को प्राइम नंबर। <laughs> चलिए वृत्ताकार प्लाट का क्षेत्रफल दसवीं क्लास का क्वेश्चन, तीन की पावर एक्स और तीन की पावर एक्स माइनस वन बराबर अठारह है, तो x की पावर x का मान क्या होगा? पहले इसको अरेंज कर लें सर इस तरीके से, है ना, कि ये अपन को समझ में आ जाए।
हम्म। सीधे वैल्यू रख लीजिए सर ना। आह ना ना, ना,
देखिए सर अगर यहाँ पे तीन पावर डालते हैं सत्ताईस और यहाँ पे तीन माइनस दो, तो सत्ताईस में से नौ गए, सत्ताईस में से नौ गए तो अट्ठारह आ रहा है, तो मतलब x की वैल्यू हो गई तीन, तो तीन की पावर तीन बराबर सत्ताईस, ऑब्जर्वेशन ही से आ गया, खेल खत्म।
हाँ तीन पे ही सेट हो रहा है, आंसर सत्ताईस होगा। ऑप्शन सी।
दो समांतर चतुर्भुज के आधारों के बीच में लो भैया अनुपात सेम होता है ना, एक समांतर रेखाओं के बीच में, दो समांतर चतुर्भुज बराबर आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है, तो इनके क्षेत्रफल का अनुपात एक अनुपात एक, क्यों सर?
हाँ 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 सर।
हाँ ठीक है। अगला,
सेम बेस सेम पैरेलल पे दोनों का क्षेत्रफल इक्वल होगा।
हाँ सर दो चीजें हैं मगर उसमें थ्योरम दो हैं सर, एक त्रिभुज की भी थ्योरम है और एक चतुर्भुज की भी थ्योरम है।
बिल्कुल sir, area of triangle is equal to half of area of parallelogram on the same base between same parallel, और अगर सेम।
हाँ, और दो ट्रायंगल का एरिया भी आपस में इक्वल, दो चतुर्भुज का एरिया भी आपस में इक्वल, और अगर ट्रायंगल का एरिया होगा वो half of the area of the parallelogram.
हाँ हाँ।
चलिए ये तो सर उससे कर लेंगे रिमाइंडर थ्योरम से, है ना।
हम्म।
ये घटिया क्वेश्चन, एक्स और वाई का मान ज्ञात करके डिवाइड कर दो, हो जाएगा। X y z square plus one और x square plus y square. चलो भाई दसवीं क्लास का क्वेश्चन, इसको खोल खार करके तोड़ना पड़ेगा और क्या सर, है ना।
बिल्कुल सर।
चलिए एन स्क्वायर माइनस वन आठ के लिए विभाज्य है यदि n, n square minus one, तो एन का मान रखते जाओ भाई, दो का स्क्वायर माइनस आठ नहीं होगा।
विषम होगा तभी होगा सर।
हाँ
तीन पे हो जाएगा, तीन तरीक का नौ माइनस एक कट जाएगा।
हाँ
पाँच पचम पच्चीस में से अगर हम सम लेंगे, मान लीजिए चार ले लीजिए, चार चौक सोलह माइनस एक पंद्रह नहीं कटेगा, तो विषम के लिए विभाज्य है।
विषम पूर्णांक, बिल्कुल सर,
हाँ।
है ना। परवलय के उस अभिलंब का समीकरण जो x के साथ 45 डिग्री का कोण बनाता है, परवलय पर अभिलंब का समीकरण, उस अभिलंब का समीकरण जो x अक्ष के साथ 45 डिग्री का कोण बनाता है, कैसे करेंगे सर बताइए। अपन को परवलय पर अभिलंब का समीकरण बनाना है,
इसका सर वो टेंजेंट,
परवलय x square equal to y square.
देखिए सर सर इसका पहले डिफरेंशिएशन करिए तो स्लोप ऑफ टेंजेंट आएगी।
हम्म हम्म
उसके बाद स्लोप ऑफ नॉर्मल निकाल करके उसको टेन थीटा से कंपेयर कर देंगे। D Y by D x निकालिए इसमें।
चलिए, तो y is equal to हो जाएगा x square plus three x, तो d y by d x equal to हो जाएगा sir two x plus three, ठीक है ना।
X square plus three two x plus three तो स्लोप ऑफ टेंजेंट हो गई two x plus
और slope of the tangent equal to two x plus three, तो नॉर्मल का स्लोप इक्वल टू हो जाएगा minus one upon two x plus three, ठीक है ना।
slope of normal हाँ। Two x plus three
और अब ये कह रहा है कि ये जो अभिलंब है, ये जो अभिलंब है ये एक्स अक्ष के साथ 45 डिग्री का कोण बनाता है, मतलब अभिलंब का जो स्लोप है, है ना सर, प्रवणता, वो टेन फोर्टी फाइव यानी कि वो यानी टेन फोर्टी फाइव वन ना हुआ, वन हो गया, यानी one upon two x plus three यानी कि two x plus three equal to minus one, ठीक है सर।
equal to tan हाँ हाँ equal to tan theta करिए सर। टेन पैंतालीस डिग्री हाँ हाँ। Two x is equal to minus two. X का मान निकालिए सर। हाँ हाँ निकालिए सर।
हाँ, तो टू एक्स इक्वल टू हो गया माइनस थ्री और माइनस वन यानी two x equal to minus four, x equal to minus two, ये हो गया एक्स की वैल्यू। वाई का मान निकाल लें सर, तो वाई का मान निकल जाएगा टू का स्क्वायर चार, चार माइनस छः माइनस दो, वाई का मान आ गया माइनस दो।
वाई का मान निकाल लीजिए सर, दो दूनी चार माइनस दो।
अब कह रहा अभिलंब का समीकरण y minus y one equal to m अभिलंब x minus x one, तो y minus minus one y plus two equal to m का मान सर आया है एक और x माइनस माइनस टू यानी x प्लस टू, हाँ या ना, y बराबर x।
अब देखिए sir y minus y one x one हाँ y plus two one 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 y बराबर x.
बहुत बढ़िया सर। चलिए सर अगला question tan inverse two x, ये भी हो गया, ये भी two tan inverse x answer one.
Hmm.
चलिए सर अब इसको बाकी जो बचे हुए हैं इनको कल करते हैं कुछ क्वेश्चन, है ना। वैसे बड़ा आनंद आया सर आपके साथ आज क्लास करके, सभी लोग जो जुड़े हुए हैं आई होप उन लोगों ने भी बढ़िया फील किया होगा। अभी इसका फुल आंसर शीट मैं आपको दे देता हूँ और वीडियो भी आपका यूट्यूब में थोड़ी देर में अपलोड कर दूंगा। आप लोगों ने अपना कीमती बहुमूल्य समय दिया, सभी को धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।
Good night sir.
Good night गुरुदेव, कल भी जुड़िएगा।
Okay sir okay.
जी सर।